कुरोना वारिस के महा संकट के बीच आजपधान मंत्री नरिन मोदी ने इंडिन चेम्बर्स अफ कॉमर्स के विशेश कारेक्रिम को विडियो कॉन्फरेंसिंग के जर्ये संबोधित किया ICC के 95 सालाना कारेक्रिम में पियमोदी ने कुरोना संकट को अफसर में बदलने की बात कही साथ ही देश के विकास में ICC की भूमिका की सराना की में चिन-चिन महानुखावन योगदान दिया है उस प्रत्य एक महानुखाव का मैं अविनंदन करता हूं साथियों ICC ने 1925 में अपने गठन के बात से आजादी की लड़ाई को देखा है उस लड़ाई को जीया है सरकारों से मुस्यपते भी जेली है वीशन अकाल और अन्न संकटों को देखा है विभाजन को देखा है विभाजन की उस पीड़ा को आपने सहा है और भारत की ग्रोथ ट्रेजेक्टरी का भी आप हिस्सा रहे है अब इस बार की एजियम एक ऐसे समय में हो रही है जब हमारा देश मल्टिपल चैलेंजिज को चैलेंज कर रहा है कोरोना वायरस से पूरी दुनिया लड रही है भारत भी लड रहा है लेकिन अन्य तरह के संकट भी निरंतर खड़े हो रहे हैं कि पूर्वी और पस्टीम घ्यत्रे में एक के बाद एक दो साइक्लों चुनावती बन कर गया है ऐसे तमाम फ्रंट्स पर हम सभी एक साथ मिल करके लड रहे हैं इतना ही नहीं पियम मोदी ने एक बार फिर आत्म निर्बर भारत बनाने पर जोर दिया आत्म निर्बर भारत को बनाने का ये बहतरीन मौका है इसके साथ इस वक्त को लोकल के लिए वोकल का बताया कि बीते 5-6 वर्षों में देश की नीती और रिती में भारत की आत्म निर्बरता का लक्ष सर्वोपरी रहा है अब कोरोना क्राइसिस ने हमें इसकी गती और तेज करने का सबक दिया है इसी सबक से निकला है आत्म निर्बर भारत अभ्यान हमें इस बात का अंदाजा भी नहीं होता कि इससे उनके दिल पर कितना प्रभाव पड़ता है वो कितना घर्ब मैसुस करता है इसलिए अब अपने लोकल के लिए वोकल होने का समय है हर गाउं, हर कश्वे, हर जिले, हर प्रदेश, पूरे देश को आत्मंदिर भर करने का समय है पिये मोदी ने साथ ही मनुफाक्टरिंग पर जोर देते हुए कहा कि मनुफाक्टरिंग में बंगॉल की आतिहासिक रिष्टा को हमें पुनर जीवित करना होगा हम हमेशा से सुनते आए हैं बंगाल जो आज सोचता है भारत वाक सोचता है मनुफाक्टरिंग में बंगाल की आतिहासिक रिष्टा को हमें पुनर जीवित करना रहा होगा हम हमेशा सुनते आए हैं What Bengal thinks Today, India thinks Tomorrow हमें इससे प्रेना लिते हुई हम सब को मिल करके आगे बढ़ना होगा यह समय इंडियन एकोनामी को कमान एंड कंट्रोल से निकाल कर प्लाग एंड प्ले की तरफ ले जाना है गौर्द अलबहे की अनलोक एक में पहली बार पधान मंत्री मोदी ने ICC के 95 विशेश कारेकरम को संबोधित किया और इस दरान एक बार फिर पीम मोदी ने आदम निर्भर और लोकल के लिए वोकल होने पर जोर दिया